हाई आपके साथ मैं हूँ सुर्भीश शर्मा इंडिया टीवी यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सुर्भीश शर्मा बड़ी खबर पश्रमंगाल में राउंड फो की वोटिंग हो रही है और इस दौरान पूरे बंगाल में बम, गोली, मौत और मुर्डर की जबरदस खबरे आ रही हैं बड़ी खबर इस वक्त बंगाल के बेहाला इस से है जहां पर बीज़ेपी नेता पाइल सरकार के काफिले पर हमला हुआ है बीज़ेपी कैंड़ेट पाइल सरकार की कार के शीशे तोड़ दिये गए हैं पाइल सरकार ने हमले का आरोप टीमसी के कारेकरताओं पर लगाया है उनका कहना है कि उन्हें पोलिंग बूट पर गडबड़ी की शिकायते मिल रही थी और जांच के बाद जब वो बूट से लोटने लगी तो उन पर हमला बोल दिया किया पाइल सरकार जी और आप पाइल सकार की गाड़ी पर हमले की तस्वीर इंडिया टीवी पर ये एक्स्लूसफ तस्वीर आप देख रहे हैं अला कि कई बूट पर गडबड़ी की खबरे पाइल सरकार का दावाय उन्हें मिल रही थी और जब वो मौके पर हालात का जाइजा लेने के लिए पहुँची पूरे मामले पर आक्शन की बात करने के लिए पहुँची तो उनकी गाड़ी का खिरा गया उन पर हमला हुआ जापर पाइल सरकार की कार पर हमला हुआ संबादादा अमित पाले तो स्पॉट पर पहुचे पाइल सरकार से एक्श्लूसिफ बात की सुनिए इस वक्त मैं बेहाला इस्ट के शोजनावेरिया इलाके में हूँ और शोजनावेरिया के हॉस्पिटल मोड पे आप देखिए कि गाड़ी पर अटाक हुआ है यह गाड़ी किसके पहले आपको बताते हैं गाड़ी है पाइल सरकार की जो बेहाला इस से बीजेपी की प्रत्य करेंगे यहां पर देखिए कि इस वक्त जो पूरी मीडिया है पाइल सरकार से इसी बारे में बात कर रहे हैं यहां पर और भी लोग आ चुके हैं साथी साच जो इलक्शन कमिशन के कुछ लोग हैं पुलिस भी यहां पर मौके पर पहुँच चुकी है और यहां पर अब हुआ है आप ठीक है जे क्या हुआ यहां हम लोग यह 303 और 304 विजिट कर रहे थे हैं मैं यहां बार बार आ रही हूं इसलिए क्योंकि यहां से बहुत कंप्लेंज आ रहे हैं और यह सेंसिटिफ बूट्स है और यह जो 142 वार्ट इस इस आज़सर वेरी प्रॉब्लेमाट करिया जहां रात को दो बीजेपी वार्कर के घर पे जाके हमला हुआ आग लगा गया उनके बच्चों को मार पीटा गया उनको और सुबहे मलिकपूर यहां से बहुत ही पास है तो यहां लोग जमा होके बोल रहे थे कि उनके ओपर ठ्रेट किया जा रहा है उनको उनको यह भी बोला जा रहा था कि CRPF कब तक रहेगा चला जाएगा तो फिर क्या को रहेगे तुम लोग तो यह चीज़ा तो कल से चल बहुत दिनों से चल रहे लेकिन कल से थोड़ा जादा यह सब एसकेलेटिड हो गया और इसलिए मैं बार बार आई हूँ और बीच में कम्प्लेन आई है उस टाइम के अंदर यहां पर रिगिंग होना स्टार्ट हो गया और इसलिए मैं बार बार आ रही हूँ पर लास्ट टाइम जब हम लोग यह विजिट करके जा रहे थे तो मुझे दो तिन बाइक्स दिखाए दिये जहां पर लोग बैठे थे और हमारे गाड़ी के कोई तरफ देखकर हस रहते हैं मैंने यह कंप्लेंड भी किया मैंने इन से शेयर भी किया है कि यह लोग हस रहे हैं तो इसलिए थर्ड टाइम हम कोईंग है और विजिट करने के बाद जब हम लोग वापस निकल रहे थे तो यह इंसिडेंट हुआ है अच्छा एक बाह बता कोई इंसिडेंट ऐसा कुछ हुआ नहीं है हमने किसी पे जाकी आटाक नहीं है किसी को थरेट नहीं किया है अम सबको ऐहीं भोल रहे है कि आप ऍवोट दे शांती लोग चलाह ते इस बात का है आपकिक यही बारडर है कि उनको अभी पता है का खेला खतम हो गया हम लोग ज यह तो खतम हो जाएगा ना तो इसी चीज़ का डर है उनको आपको डर लग रहा है कि अभी अभी डरने का टाइम नहीं है मेरे पास तो अभी थैंक्फुली मेरे साथ जो लोग थे कोई इंजॉर नहीं है यह मेरे लिए बहुत बड़ी बात है इस वक्त वक्त पायल अपने ध्यान रखी है यह हमारे साथ पायल थी जिन्होंने बताए कि किस तरह से उनके गाड़ी पर हमला हुआ है और इस इलाके में लगातार उनको इस तरह की कटना सुनने को मिल रही थी कि उनके लोगों को वोट दोने नहीं दिया जा रहा है और बाकी जो सारे कंप्लेंस थे वो भी बता रहे थे और अब देख सकते हैं कि किस तरह से उनके गाड़ी पर यह पूरा हमला हुआ है और यहां पर देखी कितने बड़े-बड़े पत्थर मारे गए पूरा काच यहां तूट गया है चीबात यह थीक है और लेकिन फिर भी उन्होंने कहा है क कि वो अपना काम करती रहेंगी हर बूत पे जाके देखेंगी यहां पर कोई भी अगर कोई उनके वोटकर्स को रोक रहा है या फिर उनके पार्टी के लोगों को कोई मार रहा है कुछ कर रहा है तो उनके सामने जाके खड़ी होंगी और लगातार इस इलाके में वो घूम सवाल यह कि आखिर बंगाल में हिंसा की राजवनीति कब तक चलेगी आज सिर्फ पाइल सरकार के काफिले पर ही हमला नहीं हुआ बलकि चिंचुडा से बीजेपी कैंड़ेट और सांसद लॉकित चाटर जी पर भी अटाक हुआ कार के शीशे तोड़ दिये गए यहां पर भी हमले का आरोब टीमसी समर्थ ओपर है लॉकित चाटर जी को टीमसी के वरकर्ज ले काले जंडे दिखा इस दौरान जब सुरक्षा बलोने लोगों को रोकने की कोशिश्टी तो उनकी गाड़ी पर भी पत्तर देगे हैं हमले में लॉकित चाटर जी को चोन की आई है पहले जो हमला हुआ आपकी गाड़ी पर वहां क्या स्थिती ती किस बात पर आपने अब्जेक्शन किया था जिसके बाद यह हमला हुआ उदर चपा हो रहा था एक महिला लोग आशा कर्मी का एक मुसलिम महिला चपा मार रहा था मैंने जाके पुरा सर्प्राइज बिखा दिया है उसका काड किया कवीड मैनेजमेंट टीम बोलके गया था ऐसा कुछ नियम नहीं है कि कवीड मैनेजमेंट कोई महिला जाके एविएम के सामने खरे होके किसी को बोलेगा आप टी-े-मसी में भोट दीजिए नहीं तो मैं दे रहा हुँ हूँ मैं इसलिए पर पूरा घेर लिया था माड़ोर भी किया मेडिया को गारी से उतर के माड़ोर भी किया है और पूरा सीशा में इधर भी कट गया है पिछले पोलिंग बूत पर आपको जबरदस्ती निकलना पड़ा नारे बाजी होने लगी दबाव बना तो क्या ऐसी स्थिती में फ्री एंड फेर वोट हो पाएगा देखिए मैं ये बोलना चाहिए मेरे उपर जो हुआ है मैं सब महिला को सब बंगाल के जनता को मैं आवेदन करना चाहती हूँ ये शंत्राज बंद करने के लिए आप आएए वोट दीजिए टीमसी को बहार फे किये और बीजेपी को ले आएए ये शंत्राज बंद होना है दस साल से ये चल रहा है